मंडल डैम किस नदी पर बनाया गया है? सोन रेखा, उतरी कोयल, सोन नदी या फिर मियुराक्षी नदी इस कोस्चन का आप लोग आंसर दीजिए और अगर पलामफुर मंडल से बिलोग करते होंगे तो इस कोस्चन का एंज़र आप लोग एजिली दे सकते हैं तो आए क्लास को श्राट करते हैं, वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजएगा आप लोग और अट दे रेट लर्नर्स ग्राइज एजुकेशन टेलिग्राम चनल से पीडिव आप लोग जरूर रख लिजएगा क्योंकि रिविचन काफी ज़्यादा इंपोर्टेंट पार्ट होता है आपके एक्जामेशन प्रिप्रेशन का तो उसको जो रख लिजएगा इंफोर्मेशन इसमें भर-बर के होता है तो एक बार में आपसे याद नहीं होगा बाकि कॉमुनिटी टेप से आप लोग भी क्नेक्ट रहेगा वहाँ भी इंफोर्मेशन जो हैंसे कुछ इंपोर्टेंट मैं सेयर करते रहता हूं लेट्स गियर आप लाक्स क्लास में कॉस्चन में एक मिश्टिक था वहाँ पर मेरे तो नहीं था यहाँ पर स्कॉर माइल होगा हिंदी में इसका है स्कॉर मीटर लिखा हुआ था देखिएगा तो आप लोग 1.6 में जो है से 1.6 क्यली मिटर होगा तो अकर माइल में एसक निकालेंगे तो डीटा तो कम आएगा क्योकि क्यलीमेटर स्कॉर में 796 क्यले स्कॉर जहारखन काbe halmonals क्यल आए अरिया आता है आपलों पार्टिशिपेटट नहीं कर रहा है, किस परोको जहरकंड में 9 वर्सका जो ऐसे के रूप में मना जाता है, यानि किसको 9 वर्सका सुरूबात मना जाता है? जारकंड के पहले जो गयर अधिवासी मुख्य मंत्री थे वो किस पार्टी से समधी थे सारंडा का वण मुख्य था किस जीले में है जारकंड मुल के जो आईपे सदिकारी कौन थे उनको राश्पती विर्ता फुरसकार 2015 दिया गया था और दियुकि विकास शेत्र अधित्यपूर है वह किस सहर के निकट है आप लोगों को पढ़े होंगे अधित्यापूर इंडर्स्ट्रियल एरिया डेवलप्मेंट आतुरिटी इसका फुल्पम भी होता है तो यह किस सहर के निकट है और पत्रातु थर्मल पाउर प्लांट 1962 में है और रूस के सहयोक्स निर्मित है तो भारत में भी यह कंपनी है तो यह कौन सी कंपनी है हिंट देता हूं यह भारत के सबसे बड़ी विदूत निर्माता कंपनी है आगे आता है विर्सा जोलोजिकल पार कहां पे सी था है अलग राजे जारकंड की मांग को लेकर ला डाकू दीकू सेन हुआ इसका मतलब होता है जारकंड हमारा है और सभी डाकू और दीकू को यहां से जाना पड़ेगा यह नारा जो है से आपको 1952 के हम चुनाओं में एक पार्टी की द्वरा दिया गया था उस पार्टी का नाम बताना है जारकंड सरकार नेका नो से लिकर सबसे पहली जो जारकंडी महिला थे उनका नाम क्या है तुप चाची जिल कहां पे सीथ है और कौन सा जल प्रपाथा उसको गौतम धारा के नाम से जाना जाता है इसका लोकेशन भी आप लोग जरू बताईएगा तो टोटल एच 16 कोश्चन है डिटेल महां पे डिसकस करू योका दी खरवार जो जन जाती है खर्वार जन जन संक्या है उसका 2.88% खरवार है ऊठाल उरां उसके बाद मुंडा हो उसके बाद पांचवी जन जाती है वो आपको खरवार देखने हो कि मिलेगा और इसको अठारह हजारी के रूप में भी जाना जाता है तो पूछे कर इसको सिल्पकार जाता है जाना जाता है अगे देखेंगा जो कला होता है डोकरा उसके लिए जो जाना जाता है जन्जाती वो मलहार और तंत्री समुदा है देहान रखेंगा मलहार और तंत्री समुधार डोकरार तेख लीजेगा इसका जो टेकनिक होता है लोष्ट वैक्स टेकनिक पे बनाया जाता है अप लोगोगों को बनाया है उसका लोहना को गलाकर जो आऊचार बनाने में ज straight आती है वो आशुर जाती है और अभी लोहरा जो जन जाती देखने के भी लगा वह इसी सम्न्दी था याज जाती है वा है सारिय पहाड़िया ata क्रीसी के प्राफा को बदलने के लिए जो जान जाती जान जाती है वा है सारिय पहाड़िया मैं एक सी जहाँ पर discuss करना चाहूंगो थोड़ा सा hold करके कि जितना ही question आप देख रहे हैं वह सबका मेरा base होता है previous year question मैं कोई भी question फालत हो आपको नहीं बता रहा हूं जितना question आप लोग देखते हैं सबका base previous year question होता है उसी को मैं ज़्यादा elaborate करकर discuss करता हूं और कुछ class और मुझे लेने दीजे उसके बाद जहारकंड का आप लोग कोई भी question उठा कर बनाईएगा सब आपको बन लगए कुछ और part मुझे और लेने दीजे और अभी से आप लोग बनाईएगा तो अधितर question आपको बनने लगएगा क्योंकि मेरा class काफी ज़्यादा comprehensive रहता है तो shifting रिक culture के ध्यान रखिएगा बदनने की प्रथा के लिए जो जाना जाता है वह है आपको सोरिया पहाडिया हंटर गेदरर के रूप में जो जाना जाता है हंटर गेदरर के रूप में जाना जाता है जमसेतपूर गिरिडी देवगर या फिर मलुटी तो answer इसका C हो जाएगा देवगर देवगर में बाबा धाम है जार्खन धाम गिरिडी में लोकेट है एक temple देखने को मिलेगा बाबा धाम यहाँ पर देवगर में है confuse मत कीजेगा दोनों point में आईए कुछ जार्खन के सारों के कुछ उपनाम देख लेजे जैसे जार्खन की सांस्कितिक राजधानी बोलेगा तो देवगर लगा दीजेगा जार्खन की और देवगर की राजधानी जमसेदपुर को कहा जाता है जार्खन की परसन सासनिक राजधानी यही main capital होता है आपका जिसको अप लोग administrative capital बोलता है जार्खन की राजधानी तो आपको पता होगा दुमका में है ताटा नगरी और यहां भारत का रूर जमसेदपुर कहा जाता है इस्टिल सिटी बोकारो को बला जाता है उके नम 1964 में इसको इस्टेबिस किया गया था थर्ड 5-year plan के दोरान यह पहला बार मैं डिसकस कर रहा हूं थर्ड 5-year plan बोकारो देख लीजेगा नेटे 64 में इस्टेबिस तो था लेकिन यह थर्ड 5-year plan का द्रगाद इसको इस्टेबिस किया गया तो बोकारो इस्टिल सिटी को ध्यान रखेगा और बोकारो में भारत का पहला जो है से ग्लोबल एक्सिट सिटी बनेगा इविध्यान रखेम जर्णों का सार राचिव कहा जाता है छोटा नागपुर का मलिका यह सबसे अधिक वर्सावला अस्थान है नितराट दिश्टी पुझेगा सबसे ज़्यादा बर्सावला असान तो सहब इन लगाएगा मंदिरों का गाउ सिकारी पाड़ा फिलिज है मलोटी दुमका में इसको याद रखेगा मलोटी को कहा जाता है और मिनी लंदन मैकलोसी गंच को कहा जाता है तो सब कुछ याद रखेगा बनके आता है उर्जा गंगा है आपको उर्जा है से उर्जा गंगा जगदिस्पूर हल्दिया गैस वाइपलाइन इसमें जहारखंड किसके साथ जो है से हां सक्षर किये थे टाटा नाबाड गेल या फिर एंटीपीसी तो आनसर इसका गेल हो जाएगा गेल क्या होता है क् इंडिया लिमिटेड दिमाग लगेगा तो बन जाएगा फुल्फरम याद रहेगा तो तो अभीसी बात है गैस को यहां से वहां पर भेजना है तो अभीसी बात है जो गैस का काम करता हो उसी के साथ आपलब पार्टरशिप किचेगा ठीक है जुता सियाना होगा तो मुच रिलेटर इंफ्रमेशन देख लेते हैं यह जो गैस पाइपलान है लगवग आपको 26 किलोमेटर के आसपास लमा देखने हो मिलेगा और इसमें पांच राज्य जहां से सामिल होंगे जिसमें उतर परदेस आपको देखने हो मिलेगा जगदिशपूर दिख रहा हुआ हुआ है उतर परदेस का ही है उसका उड़िसा के कौवर करें और और इसरे जढ़कर लिचे के आपको पूछा जा सकता है कितने कितने जिलो से या जगदिशपूर बोकारोव से पास करता है और साहु करनीबर संथाल प्रघना में तिन डिस्टिख आता है उसमें से पूर्वी सीभूम है इसको है पास लिखनास होगा के, ¥ इसमें में है और के इस अफ 2 दिस्टिख इसमें है गिरीडी कोशन से मुद्गेशान है, आपको यहां पर देखने को मिल जाएगा ठीक है सब कुछ यहां पर है तो देख लिए आपने तो इसको आप लोग याद रखेगा गेल था इंडिया लिमिटेड जारकंड का सबसे उत्री जिला और दक्षिनी जिला कौन सा आपको क्रमसा बताना है साहव गंज पस्चिन सीबुम गढ़वा पूर्वी सीबुम साहव गंज या फिर पूर्वी सीबुम गढ़वा या फिर सराय के लखर सामत हो आई थोड़ा सा मैप में आप लोग देख लि सबसे उत्री जिला आपको साहव गंज मिल गया और सबसे दक्षिनी जिला यहाँ पे आपको वेश्चिन सीबुम आता है तिसरस इसका अंसर क्या हो जाएगा आए कुछ मैप आपको प्रेक्टिस करवा देते हैं यहीं पर मैं डिस्कस करूंगा मैप में लेकर आऊंगा और देखिए यहाँ पर इंफर्मेशन जैसे का आप लोग देखिएगा 463 गुना 380 है इसका पूरब से पस्षिन तक लंबाई ज्यादा है और उतर दक्षिन तक कम है अब इसके 60 राज्यों की संक्या 5 है जिसमें आपको बिह जार और पस्षिम बगाल दोनों से जार्कन के 10-10 जीली जाएंसे टच करते है और उतर प्रदेश से जार्कन का एकमात्र जीला टच करता है जो कि है गड़वा तो इतना इंफर्मेशन याद रखेगा निश आता है जार्कन का सबसे उत्री जीला तो बता दिया साहिव जो कि यहां पर लिखा हुआ है दो राजे से 60 जीलों के संक्या पांच है दो राजे संक्याएं साह है निवारे एकमात्र गढ़वा तो extradition करता है गथना इस्टियेट से टच करता है, एक मात्र जिला हुआ है, गड़वा, ठीकना, वाकि दो राजे से टच करता है, आपको यहाँदर देखने को मिलेगा, इधर देखने को मिले का, और यहां पर सारा मेंशन किया हुआ है, तो देख लिजेगा, और स्थलबाद यानि कि लैंडलोग जो district है वह दो है लोहर दगगा और खुंटी देखिए गदर जहरकंड का मैप में तो जितना भी district का किसी न किसी राज़े के साथ अपने सीमा साजा करता है कोई भी district आप लोटा लेजे सब जो हैसे किसी के साथ border उसका टच करेगा लेकिन सिर्फ आपको लोहर दगगा यहाँ पर district और एक खुंटी तो लोहर दगगा और खुंटी एक मात मतलब तो यह दो district है जो किसी के साथ अपने सीमा साजानी करते हैं बागे सब district किसी ने किसी के साथ border जो हैसे share करता है कोई एक तो कोई दो तो कोई तीन इतना से देख लिजेगा है okay तो सारा चीज़ को detail में डिस्कस कर दिया मेब में आपको दिखा दिया दिया क्शक्क है अभी कुछ कोशन और आने वाला है ठीक है जैसे कि कुछ district है इसको मैं पूरब से पस्यम की और ओके लगाने के लिए करम में आपको दिया जाता है तो आपसे जो है से कुछ-कुछ कोषन आपको ऐसे भी देखने को मिलेगा साका केलंडर के अनुसार जहारखंड का कौन सा तेवहर माग महिने के पहले दिन आइवजित किया जाता है सरहुल, बंदना, करम या फिर हल पुनिया तो आंसर इसका D हो जाएगा हल पुनिया हल पुनिया को माग महिने के पहले दिन आइवजित किया जाता है आजे डिडेल में देख लेते हैं हल पुनिया जो हैसे मांग महिले के पहले दिन मनाया जाता है और इसमें अखान जतरा और इसको कहा जाता है और दिखिए कहा जोहाँ जिसमें जो यह इसे जुताई के शुरुआत होता है जैसे कि फसल जब आप लोग बोते हैं तो उसके लिए हल पुनिया को मनाया करता है इसमें करम बिष्ट की पुजा की जाते हैं दो भाई थे करम और धरम चांडी पर्व मांग फुर्णीमा को मना जाता है और उसमें सिर्फ पूरिस भाग लेते हैं महिला इसमें भाग नहीं लेती हैं और अगर परिवार की किसी सदसे का में किसी एक परिवार में अगर कोई मह मनाये जाता है यह पर नौर्स को रूप में हो більव 45 नहीं होगा किया वर्यावा है सूरी फर्नाये में मनाया जाता है तो बन Arabs कमें मitने जाता है। मतनी कम करने इसको है में टूसे परके सपाष है तुम 137 को मनाया जाता है। मकर सकरादी के औस पहुता है और परसु का पर्व होता है सोराय और वंदना दोनों परसु का एक पर्व है बाग़े चीट पहले विट डिसकस कर चुका हूं तो रिविजन हो गया होगा तो सब चीज को अच्छे से देख लीजेगा तो हल पुनिया इसका एंसर हो जाएगा माग महिने मनाया जाता है कोशन अलड़ी पुछा चुका है किसने किसी जहरकन के एकजाम में साका केलेंडर के अनुसार जहरकन का कौन सा त्योहार माग महिने के पहले दीन आयोजित किया जाता है या फिर मनाया जाता है सरहूल वंदना करम या फिर हल पुनिया अनसर इसका डी हो जाएगा हल पुनिया माग महिने के पहले दीन जोह से मनाया जाता है इसको देखिएगा तो यह जोताई सुरुवात होता है उस समय मनाया जाता है तो इसमें माग महिना का पहला दिन होता है हम लोग चाहते हैं यह जो परवा है यह अच्छे भागे का पर्तिक का रूप में मनाया जाता है बाकि कुछ इंफॉर्मेशन देख लिजे फगवा जो और सुक लेकादसी को मनाया जाता है और चांडी परो माग पुर्णिमा को मनाया जाता है ध्यान रखिगा और चांडी परो में सिर्फ पुरुस भाग लेते हैं महिला भाग नहीं लेती हैं दुसरा बात है कि अगर किसी परिवार के सद्द से हैं उसमें कोई महिला अगर प करोल पूजा उसका दुवअदना कार्ती कमासय को मनाय जाता है यह पसुका तेवहर जावव परो बैसाक मनाय जाता है और विवाहित आदिवासी कन्याओं के द्वार अच्छी उर्वर्ता और परिवार के खातिरीय तेवहर मना जाता है डारेक्ष कोचन आचुका एक जाम मे अनुसार देखेगा तो रोहिनी को जो हैसे संभोतव बोला गया है कि यह पहला पर्व है जार्खंड का और भगता परव में आपको बसंत पंचमी और बसंत और घर्मी के बीच मनाया जाता है बुढ़ा बाबा की पुजा किया जाता है तमार चित्र में यह परव प्रसिद है सोराय कार्ति कमोस्या को मनाया जाता है पसंत का परव है तो सोराय और बंदना दोनुस जो है से पसंत का तेवहार है तेता इंफर्मेस्टन यहाद रखेगा आंसर इसका हलपुनिया हो गया और पहले भी सब चीज को में डिसकस कर चुका हूँ जार्खंड सिख्या प्रियुजना परिस्द यानि कि जार्खंड प्रोजेक्ट एजूकेशन कॉंसिल को पंजिगर तो आंसर इसका है 12 अप्रील 2001 डाइरेक्या यह लाट किए का मिं stressed रिट कर सकते हैं जहारकंड एजुकेशन प्रजेट कॉंसील एक अर्टरोस बोडी है जो कि रजिस्टर्ड है अंडर सोसाइटीज एक रजिस्टेशन एक 1860 का जीपी सिर ने आप मतलब अभी है ध्यान रखेगा इसमें आपको पब्लिक सर्विस का बिशन जो है से इस्टेश्ट किया जाता है कि जहारकंड में देखेगा तो कामपा कामपा जो है से 2005 में इसको लाया गया था दूसरा बात है यहां पर जहारकंड इस्टेट जहारकंड इस्टेट इसको नोटिफाई किया गया था अधिस्टूची 2008 में और इस्टेश्ट किया गया था 2010 में ध्यान के कोश्चन बनता है अगर इसको देखेगा आप लोग जहारकंड मतलब हरे के इस्टेट में डिजेश्टर मेंट आथरोटी होता है तो उसको जो चे इन में से किसके नेटितों में 1748-1850 के बीच मराटों ने छोटा नांग चेत्र में काफिलूट मार की थी तो परसनद मीर हभी थी इनσι के नेपिला में जोह एसे काफिलूट मार किया था चोटा नांगपूर चेत्र में आगे देखेगा जारकंड में मराठो का जो सवर पर्थम आगमन हुआ था वा 741 में हुआ था उसमें नागमन्स के राजा उदय साथ है यह चीज याद रग सकते हैं अली वर्दी खान के बारे में याद देखेगा रांगबर रांगण पर यह आकर्मन किये थे 733 में और जारकंड में आंगरेजों का पर्थम जो आगमन हुआ था वा सीबुम छेत्र में हुआ था 17166 में फर्ग्यूसन के नेदेते में हुआ था आगों पता होगा जो इसमें बंगाल के दिवानी जो मिला था 1765 में हलाबाद संदी के बाद तो उसके बाद जो हैसे दिविद्र पर्वेस्वना शुरू हो गया था अंगरेजों का तो आंसर इसका हो चुका है मीर हभी भी याद रखें ओके चलिए जारखंड छेत्र में वनो के परमंधन का पर्थम पर्यास किसके द्वारा किया गया था हार कार्टेयर्स, इकांबेल, जेफ हैबिट या फिर इवैंसली सही अनसर इसका C है, जेव हैबिट के द्वारा जारकंड में वन एक प्रवनों के परमधन का प्रतम प्रयास किया गया था, टाइम था आपका 1882-1882 के बीज, संयुक्त वन परमधन संकल्प जो ऐसे जारकंड में 2001 मिलिया गया था, और पूरा भारत में देखेगा तो संयुक् वर्षी योजना देख लीजेगा, इसमें जारकंड में जाय से 24-24 वर किलिमेटर चेतर पर वन रोपन करने का लक्षे रखा गया था, और जारकंड में कुछ वन से लिटिट देखिएगा, तो जन्वन योजना है 2015 का, और इसमें 75% रासी जो हैसा सरकार आपको देती है, 25% आपको लगाना पड़ेगा, तो जन्वन योजना देखिएगा 2015 में आया था, रगवर्दास के टाइम में 75% रासी सरकार भुकतान करती है, और बिर्सा हरित गराम योजना 4 मैज 2020 का को आया था, यह कोस्चन आपके एकजाम के लिए काफी ज़्यादा है, इसका परफस है ग पर काफिटा इंकम को डवल करना यह था लग्जियों, तो जेब हैबिट यह रखें, उत्री कोयल जलासे परियोजना का नाम करन किसके नाम पर किया गया है, निलामबर पितामबर सीदोकान हो, अलबट एका या फिर्ट समुन्डा, आंसर इसका यह हो जाएगा, उत्री कोय जलासे परियोजना के पर हम देख लीजे, इसको मंडर डेम परियोजना भी कहा जाता है, इसको देखीगा तो घाटन जो 5 जनुवरी 2019 को किया गया था, परियोजना आज का नहीं है, बहुत पहले का है, ध्यान रखेगा, इस जो डेम का नाम है, वार निलामबर पितामबर इस परियोजना से पलामु, गढवा और अंगाबाद जीलेों को पानी मिलना है, और यह सोर पर थमाज का नहीं है, बज़े से चर्चा कर रहा था, उत्री कोयल देख लिजेगा, जिस पर यह परियोजना है, सोन नदी के सायक नदी है, और ओरंगा और अमानत उत्री कोयल के सायक नदी है, बिहार और जारकन की संजुकत परियोजना है, यह कोशन इपनेट बनेगा, कि जो उत्री कोयल परियोजना है, वो भीहार और जारकन, दोनों को को यह प्षैदा होगा, जारकन के técnre को पलामु गढवा ला ते Хार के बिहार का और और इस लभानमृत होगा, तेक रेलेटेड इनफोरमेशन हो गया, ती इतना चीज याद रख लीजेगा निलांबर पितांबर, निलांबर पितांबर उन्वर्सिटी भी प्लामों में जिसका इस्टेवलिस किया गया था 2009 में, ते सब कुछ याद रखे गए, इन में से कौन सा कथन गलत है, संथाली साहीते का भारत इंदू डोमन साहू समीर को कहा जाता है संथाली भासा का भारत इंदू पंडित रगुनात मुर्मु को कहा जाता है और होडम वाक आटो संथाली भासा का प्रतम उपनयास है जो की रोमन लिपी में प्रकासित है इन में से कौन साय स्टेट्मेंट गलत है तो इसमें से कोई साय स्टेट्मेंट गलत नहीं है सारा का सारा स्टेट्मेंट सही है संथाली साहिते का पहला संथाली साहिते का जो भारत इंतु का जाता है वो डोमन साहु समीर को का जाता है और संथाली भासा का भारत इंतु पंड संथाली भासा का पहला समचार पत्र था होड समीर इसका प्रकासित किये थे और संथाली भासा का पहला लगू कहानी संगुरा था संथाली भासा का पहले रोम लिपी में चलता था पंचपरगनिया भासा उसके लिए ज्ञाड लिपी है और एक और भासा है कुडुक उसका तोलोंग सिकी लिपी है तोलोंग सिकी अब देखते हैं जेसेसी और जेपीसी कॉर्णर में जेसेसी एसाई दोज़ेस सत्रा का डस प्रिवेस एर क्योस्चन पहला कॉशन काता है कि जहरकन में देखिए को पुरानों के मुताबिक कौन सा मंदिर है जो कि अंतिम संस्कार के लिए उप्युक जगा मना गया है तो वह आपको है बैदनात टेंपल वही बैदनात मंदिर जो कि देवगर में है ओके न ध्यान रखेगा यह अंतिम संस्कार भी है और यहां पे जोतिर लिंग में से भी एक है इसलिए इंपोटेंट जगव बन जाता है तो बैदनाथ टेंपर लोकेशन आपका अध्योगर है अंडर दुमका सब्डिवेजन हाव मेनी प्लोक्स आर देया तो दुमका सब्डिवेजन में आपको टोटल टेल ब्लोक्स देखने को मिलेंगा आशर इसका वन हो जाएगा टेन ब्लोक्स देख गणवाद डिस्टिक वाज फोन प्रोम इट सेपरेशन विट फिच अप पलामू से इसको देख लीजगा पलामू परमंडल में देखेए गा तो अभी तीन डिस्टिक है पलामू गढ़वा लाते है और इसको बनाया गया था उसका ट्रिक था बीसी जी बोकारो उसके बाद चत्रा और जी से गढ़वा ठीक है देख लीजगा गरेडी नहीं है गर तो आंसर इसका थ्री हो जाएगा पलामू डिस्टिक से बनाया गया था इसको ठीक है अपरेल उनिस्ट इक्यानवे में विची दा हाइस्ट पीक अभजारगंड तो पार्स नास्ट हो जाएगा आपका हिल सबसे उचा हिल है चार चार तीन वन फीट इसका हाइट है मीटर पुछेगा तो 1365 मीटर लगा लिजेगा किलोमेटर में 1.36 किलोमेटर हो जाएगा ठीक है चलिए गोड़ा डिस्टिक इस काफड आउट फुरूम वीच डिस्टिक अभजारगंड तो गोड़ा डिस्टिक देखिएगा तो यह संथाल प्रगना से इसको बनाया गया था तो तो इसको संथाल प्रगना से ही बनाया गया था और गोड़ा भी में संथाल प्रगना टोटल 6 डिस्टिक आता है उसमें गोड़ा भी देखने को मिलेगा जांतारा दुमका साहिब गंजी सबाता है तो आपको पता होगा यह 2014 का चुना हुआ था उसमें जो हैसे भाजपा पूरी बहुमत में आई थी और यहाई पे रगवरदास जो हैसे C.E.M. बने थे जारखंड के पहले गयर अदिवासी मुक्यमंत्री बीजेपी से थे गूमला डिस्टिक का कंसीस्ट अफ हो मेनिस सब्डिविजन। गूमला डिस्टिक में तीन जो आपको सब्डिविजन देखनें को मिलेगा तो आनसर इसका 2 फो हो जायेगा तेन शब्डिविजन आपको यह गूमला है उसका चैनपूर अवेक बसिया है इन वीच ऑफ दो फ्लोइंग डिस्टिक अवजार खंट बिर्सा मुंडा इस्टेटिम इस्टिवेटेट तो बहुत हीजी हो गया यह आपको रांची में लोकटेट है जहां पर आपको पता होगा चौंतिसवा नेशनल गेम भी हुआ था जिसका मसकर था बेबी डियर छावा ट्राइब हैबिंग इट्स ऑन स्क्रिप्ट नोन एज ओल्चे की स्क्रिप्ट तो पता दिया ओल्चे की किसका है तो यह संथाल लोगों का है विचे तो फ्लोईंग ट्राइब इस एछ ओन एज कुडुखóc तो देखिए जो उराव लोग हो हैं वो अपने को कुडुख बलते है दो उराव लोग कुडुख बलते हैं तो अंसर इसका choose होया लोग अपने को कुडुख बलते हैं ढाते हैं वह लाइन जारकन जी के जो आप से पूछा यह था इसको मैच कर ल modern class वह आज्वा में सुकल पर्व में सक्ष में लुको चौद हमें सारंडा का वंज मुखेता पॉस्चेन सेवों में देखने में मिलेगा ऐसे यह पूर्वी सेवों में भी पड़ता है जारकट मुल के जो आइपे साधिकारी थे नाम था उनका सुवेंद्र कुमार उनको राश्पती विरता पुरसकार 2015 में दिया गया था और विक निश्रा तही है आपको पत्रातू जो थेर्मल पाउवर प्लांट है वह न्टि-पी-सी का सवयोग से है नें अन्टि-पी-सी का है चीहतर परसें इसेटर हिस्टारी न्टि-पी-सी का है वाकी जहारकट इस्टेट इलेक्टिशिटी बोर्डD JSEV का इसमें 76 में से घटा लेजी 24 परसेंट आजाएगा तो 24 परसेंट हिसेदारी जो है यह जारकंड इस्टेट इलेप्सिटी बोर्ड का है बाकि 76 परसेंट इसमें इंटी पीसी योगदान देता है ठीक है मतलब उसका यह पार्ट होता है ओके तो आंसर इसका देख लिए आपने इंटी पीसी हो जारकंड की मांग को लेकर जो नारा दिया गया था लालकंड का वह एके राय के द्वारा दिया गया अरुन कुमार राय एक जारकंड मुक्ति मोर्चा के संसापक सदर्स्यों में से एक है तीन परसेंट थे जो कि सिभू सुरेन है उसके बाद बिनोद बिहारी महतो और एक एके राय यानि की अरुन कुमार राय चार फरवरी 1973 को जारकंड मुक्ति मोर्चा चुनाव चीन तीर धनुच्छाप को अस्थापित किये थे याद रखेगा उसके बाद परधान मंत्री उसमें अटल बिहारी बाचपे थे जो की अलग राय जारकंड की खोसना किये थे इसको जह से जारकंड पार्टी नाम कर दिया गया था जब युनाटेट जास्टिन रिचर्ड का उसके साथ इसको बिलाइक कर दिया गया था आजवासी महासापा का जारकंड पार्टी बना था तो देखिए वह जो नाम था के जी बीपी यह है आपको कस्तुर्वा गंधी वी भी अभी बीद्याल आपको बहुत सकते हैं तो उन्हीं लोग के लिए आपको देठीर डेली यियोजनां किया गया था देया मनी बार्ला को आरेलेटी आप जारकण कहा जाता है, प्रेम लता अगरवाल का संभन, परवाता रोहन से ध्यान रके गए जारकण की पहली महिला है और विश्व की जितना उची चोटी है, सब को फटा करने वाली है, पूरे विश्व की परतम महिला है और सब ज़्यदा ज्यादा एज में भी किये तैंट उस एज में ज्याज से एक कारणामा की थे तो प्जाजी जील धनबाद में जिसी था है जो अना जल पर पाते है राड़ु नदीपर है राड़ु रुभ बोला जाता है राड़ु और राची में है अब इसको गौतमधार चाहरखंड के कितने प्रेटर असल में असकाई वाक बनाने की योजना सरकार दरश रुखिया गया है तो यह जो ऐसे पांच हो जाएगा इसका एंसर ना तो पांच में असकाई वाक बनेगा असकाई वाक देखे कुछ इस तरह से होता है लंबा दूर तक जाएगा इस पर जाएगा इसको स्काई वाक बोला जाता है ग्लास का बना होता है ना इसको देख लिएगा दूसरा चीज़ करने यह इक इमेज हुआ हुआ था आपको बता होगा वाइरल बनी हो सकते हैं न्यूज में आ रहा था कि जो है से सीम जो थे गया थे बिहार के निद्यसकुमार व साफी जाद इपूटेम रहे गा तो जाएं जार्चण में के की मंदीर की जांकी को दिखाय गया था और लिए गार फार से वाल-पे it देख लीजेगा यह आपका जहारकन का परेड है मतलब सोरी गंधनता दिवस का परेड है जो कि जहारकन के जहां की देखने को मिल रहा है यहां पर देवगर मंदिर को दिखाया गया है और यह आपको आदिवासी सोतंतरता सेनानी जहां से बिरसा मुंडा जी है धर्ती आबा तो आणसर इसका बावाथाम देखर हो गया जहारकन के किस से जिले की स्कूल को 7 star rating इसकूल आवार्ट दिया गया है राची जमसेतुर बोकारो या फिर पलाम हो तो आणसर इसका हो जाएगा C बोकारो इसकूल है जिसमें बोकारो का DPS इसकूल था ना तो उसको यह आवार् आणसर इसका C हो जाएगा बोकारो ठीक है इस्टिल सिटी है आपको बोकारो भारत का पहला ग्लोबल एक्टिव सिटी हाली में जहारकन के किस निर्देशक की शौट फिल्म प्यारे पापा को 13 जनवरी 2030 को डिजनी प्लस और स्टार पर लेज किया गया है तो यह संतोस उज भी जारकन में जो हैसे एक जारकन के निर्देशक है और राधा कृष्ण पता होगा इनके नितितों में पहला वृत चित्र बनाया गया था दोक्यूमेंटरी ठीना कब बनाया गया था जरा एक कोश्चन बताइएगा एक गवर्नेंस एंट सिटीजन इंगेजमेंट पुस्ता कर लोग आरपन किस बिस्विदाल में किया गया था तो यह क्या होता है तो सी यूजे सौट में है यहां है सेंट्रल उनिवर्सिटी और और इन पी यूजासे द्धाल यह संखलित की है आंसर इसका यहести यूजे में नीव डारएंच बताएगाए मिलते हैं फिर अगले की है मिलते हैं क्लास में वीडियो के लाइग जरू दे दीजेगा और आसा है कि क्लास आपको आपके लिए कापी जाता फूट्पू लोगा पीडियो एड़रेट लेर्ट लेर्ट लाइज एजुकेशन टेलिग्राम चैनल से डाउनलोड कर लिजेगा वंदे हारतम जहें